Indore जिसे देश में स्वच्छता में नंबर वन का खिताब मिला है, इस मानसून में अपनी सड़कों की खराब हालत के कारण सुर्खियों में है। शहर के कई सड़कों पर गड्ढे हो गए हैं, जिससे उन्हें साफ करना भी मुश्किल हो गया है। हालांकि इस मानसून सीजन में अभी ज्यादा बारिश नहीं हुई है, फिर भी कई सड़कें खस्ताहाल हो चुकी है। शहर की सड़कों की खराब हालत के कारण आए दिन हादसे हो रहे हैं। खराब सड़कों के कारण वाहन चालकों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कई जगहों पर सड़कें इतनी खराब हो चुकी है कि वहां से गुजरना बेहद मुश्किल हो गया है। दूसरी तरफ जहां सड़क बनाई जा रही है, वहां काम कछुआ गति से चल रहा है। कई जगहों पर लंबे समय से गड्ढे खुदे हुए हैं, जिससे यातायात में बाधा उत्पन्न हो रही है। शहर के ऐसे कई इलाके हैं जहां अधूरा सड़क निर्माण स्थानीय रहवासियों के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। लोग कई बार जनसुनवाई में भी अपनी समस्या से नगर निगम को अवगत करवा चुके हैं, लेकिन उनकी समस्या पर कोई सुनवाई नहीं हुई।
हम लोग सभी समस्त तिरुमला प्राइड और भानगढ़ के रहवासी हैं, जिसमें करीब करीब चार से पाँच बड़ी कॉलोनियाँ और ग्रामीण इलाका आता है। ये मामला था एम आर टेन से लेकर के भानगढ़ रोड का, जिसको एक साल पहले पंचर कर दिया गया ठेकेदार के द्वारा, और पंचर करने के बाद से सतत हम लोग परेशान हो रहे हैं और काम रुक रुक के होता है। दो दो महीने में एक पंद्रह दिन काम होता है, दो महीने काम बंद रहता है, फिर पंद्रह दिन होता है, दो महीने काम बंद रहता है। एक साइड का रोड उन्होंने कंप्लीट करा है, जिस रोड को कंप्लीट करा है वहाँ पे कब्जा कर लिया गया है लोगों द्वारा और अतिक्रमण कर कर रोड पे दुकानें लगा ली गई हैं, जिसकी शिकायत नगर निगम में करी और दो से तीन बार धरना प्रदर्शन करा, पर उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई। आखिरकार हमको जन सुनवाई में आना पड़ा। कमिश्नर साहब को अभी ज्ञापन दिया है, जिसके अंदर हमने मांग रखी है कि जो रोड पे बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं, एक तो उनको भरा जाए, जो रोड पंचर हो गई उसको दुरुस्त करा जाए, क्योंकि बारिश के समय पे क्या होता है, पानी भराता है, पानी भराएगा तो बड़े बड़े जो गड्ढे हैं उसमें पानी भरने के कारण रोड पता नहीं चलेगा रोड किधर है गड्ढे किधर हैं, तो जिसके कारण बड़ी जनहानि होने का आशंका है। साथ ही आए दिन वहाँ महिला बुजुर्ग रोड पे गिरे पड़े रहते हैं जिस गड्ढों के कारण और रोड ख़राब होने के कारण। अच्छा, हम लोगों ने अतिक्रमण वालों को बोला भी आप ये रोड से अतिक्रमण हटा लो ताकि इस जो रोड बन गई है उसका हम उपयोग कर पाएँ, पर वो भी सब लोग हटाने को तैयार नहीं और नगर निगम को शिकायत करने के बाद भी कुछ भी वहाँ सुनवाई नहीं हो रही है। तो आखिरकार हम लोगों को जन सुनवाई में आके कमिश्नर साहब को ज्ञापन देना पड़ा।
हाल ही में हुई दो घटनाओं ने शहर की सड़कों की दुर्दशा को उजागर कर दिया है। पहली घटना में नगर निगम द्वारा खोदे गए गड्ढे में एक बच्ची गिर गई, जिसकी जान खुशकिस्मती से बच गई। इस घटना ने प्रशासन की कार्य प्रणाली पर सवाल खड़े कर दिए हैं। दूसरी घटना महापौर पुष्यमित्र भार्गव से जुड़ी हुई है। उनके पड़ोसियों ने कॉलोनी की अधूरी पड़ी सड़क के कारण आ रही समस्या के खिलाफ महापौर निवास पर ही धरना दे दिया। यह धरना महापौर के लिए भी एक चेतावनी के रूप में देखा जा रहा है कि शहर की सड़कों की हालत में सुधार किया जाए। नगर निगम का कहना है कि इस बार सड़कों का पीचवर्क डामर के बजाय सीमेंटेड मटेरियल से किया जाएगा, क्योंकि इसके टिके रहने की संभावना अधिक रहती है।
अभी जहाँ गड्ढे हो जाते हैं वहाँ पे डामर का पेचवर्क कर देते हैं और वो डामर पेचवर्क जल्दी ख़राब हो जाता है। तो हमने अब ये करा है कि हम एक टेंडर कर रहे हैं कि सीमेंट का पेचवर्क करेंगे, कि उतना उतना पीस काट के और वहाँ पर सीमेंट से जो है पेचवर्क करेंगे तो हाथों हाथ एक घंटे में वो सेट हो जाता है और लांग तक जो है चलता है वो दो चार साल तक जो है होता वो नहीं होता है। जैसे मधु मिलन पे और हमने एक दो जगह भी ट्राई करा था पिछले साल, थोड़ा सा उसमें पैसा ज़्यादा लगता है पर डामर से कई अधिक फ़ायदा भी है वहाँ पे। ये हम करेंगे तो उससे फ़ायदा होगा, शहर का जनता का पैसा भी बचेगा, तो ये भी हम करने वाले हैं।
Indore जैसे शहर में हर साल करोड़ों रुपए सिर्फ पैच वर्क में ही खर्च किए जाते हैं, जिससे कई सड़कों को बनाया जा सकता है, लेकिन इन दिनों निगम के सारे काम अधूरे ही हैं, जो आमजन के लिए हादसों सहित अन्य समस्याओं की वजह भी बने हुए हैं।